ऐसा खाऊं कि मुझे थोड़ा सा में ही पेट भर जा और वो बहुत टेस्टी लगे, तो मैं उसी को ध्यान में रखती हूँ। आज लेके आई हूँ चीला। ये lauki ka chilla है, आपको बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगेगा और थोड़ा सा में पेट भर जाएगा और आपके शरीर को बहुत ही बेनिफिट देगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए मैं कैसे बनाई हूँ। तो इसके लिए मैं कद्दू लौकी, मेरे यहाँ कद्दू बोलते हैं इसलिए मैं बार बार कद्दू बोल देती हूँ, इसको लौकी भी बोलते हैं। तो लौकी को मैं कद्दूकस कर ली हूँ। तो कद्दूकस करने के बाद मैं इसमें कुछ सब्जियाँ ऐड कर ली हूँ। तो गाजर यदि आपके पास है तो गाजर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें टमाटर ऐड की हूँ, प्याज, लहसुन। उसके बाद मैं इसमें आधा कटोरी, यानी ग्राम से कहिए तो ये 50 से 50-60 ग्राम होगा सूजी। ये महीन वाली बारीक वाली सूजी मैं ऐड की हूँ इसमें। और दही सूजी मैं इसलिए ऐड की हूँ ताकि दोनों का बॉन्डिंग अच्छे से बन जाए, कद्दू का और सूजी का अच्छे से बन जाए। तो कुछ मैं मसाले ऐड की हूँ। दही भी मैं जितना सूजी ऐड की थी उतना ही दही ऐड की हूँ। तो मसाले में धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, खड़ा जीरा और अजवाइन डाली हूँ। और थोड़ा सा करी पत्ता भी मैं तोड़ के इसमें डाल देती हूँ। करी पत्ता आप जानते हैं कितना बेनिफिट है हमारे शरीर में के लिए। तो और हरी मिर्ची आप तीखे के अनुसार डालिए, मैं 2 डाली हूँ। और नमक स्वाद के अनुसार डाल दी हूँ और धनिया पत्ता डाल दी हूँ। अब सबको मैं मिक्स कर दूंगी। इसमें पानी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। कद्दू में ये बहुत नमक डालने के बाद, सॉरी लौकी में नमक डालने के बाद बहुत पानी निकलता है। अब मैं इसको ढक के छोड़ दूंगी, इसे 10 से 15 मिनट छोड़ दूंगी और इससे पानी निकल जाएंगे। तो 15 मिनट के बाद देखिए ये एकदम से ये अच्छे से ये सूजी भी मेरा फूल गया है और सारे मसाले एक दूसरे में लिपट गए हैं। तो मैं सबसे ज़रूरी चीज़ इसमें पाव भाजी मसाला डाली हूँ। ऐसे तो आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन पाव भाजी मसाले से इसमें बहुत अच्छी टेस्ट आती है, पाव भाजी वाली टेस्ट आती है और अच्छी लगती है बहुत। तो आप उसमें 1 चम्मच पाव भाजी मसाला डाल दीजिए।
तो इस तरह से मैं पाव भाजी मसाला भी मिला देती हूँ इसमें। मैं नॉन स्टिक तवा चढ़ा दी हूँ, गरम हो रहा है। मैं इसमें बस थोड़ा सा ही तेल इसमें लगाई हूँ। आप घी भी लगा सकते हैं, तेल भी लगा सकते हैं। अब मैं एक कलछी इस पे डाल दी हूँ। इसको मैं अच्छे से फैला दूंगी, एकदम पतला से फैला दूंगी पूरे में। तो इस तरह से मैं पूरे में फैला दी हूँ। अब मैं इसे ढक के पकाऊंगी। अब दूसरे तरफ मैं पलट देती हूँ। मैं इसे ऐसे ही झटाक से उठा के एकदम पटक दी और अच्छे से ये देखिए पलटा गया है। अब दूसरी तरफ भी मैं ऐसे ही इसे अच्छे से पका लूँगी। अब ये देखिए हो चुका है, मैं निकाल ली हूँ। दूसरा भी मैं इसी तरह से डाल दूँगी। आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। और लाइक देना भूल जाते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आपसे मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट करती हूँ, आपको ना सब्सक्राइब में पैसे लगते हैं ना लाइक में पैसे लगते हैं, तो प्लीज़ आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को एक लाइक they दीजिए। बहुत मेहनत से मैं बनाती हूँ तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग लाइक they दीजिए। तो इस तरह से मैं देखिए इसको पलट के मैं इसको दोनों तरफ अच्छे से पका ली हूँ। तो इस तरह से मैं इसे रायते के साथ और सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर।